Hare Krishna. आज है टेंथ अक्टूबर यानी कि वर्ल्ड Gulab जामुन डे, तो क्यों ना इसे मिलकर सेलिब्रेट करें। Gulab jamun मतलब गिट्स। बचपन से ही हम सभी को Gulab jamun बहुत पसंद होते हैं, लेकिन इसे बनाना थोड़ा सा ट्रिकी होता है। लेकिन गिट्स के साथ आप बहुत ही आसानी से परफेक्ट Gulab jamun बना सकते हैं, वो भी कुछ मिनटों में ही। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने ये एक गिट्स का पैकेट ले लिया है और इसके पीछे की साइड पूरे इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, यानी कि इसको पढ़ करके आप बिल्कुल परफेक्टली और अच्छे से Gulab jamun बना सकते हैं बिना किसी गलती के ही। अब हम इसमें से एक ये पैकेट निकाल लेंगे और इस मिक्सचर को अगर मैं कप से नापती हूँ तो ये डेढ़ कप के करीब है। इसे हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आपको थोड़ा लग रहा है कि शायद इसमें गुठलियाँ या लम्स हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये एकदम स्मूथ है, इसमें कोई भी गुठलियाँ या लम्स नहीं है। और अब मैंने यहाँ पर ये आधा कप दूध लिया है, ये रूम टेम्परेचर पर दूध है। आप चाहें तो इसकी जगह पर आधा कप पानी भी ले सकते हैं। हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। यहाँ पर मैंने पूरा 120 ग्राम यानी कि आधा कप दूध इसमें डाल दिया है थोड़ा-थोड़ा करके। और अभी लगेगा आपको कि ये तो मिक्सचर बहुत पतला हो गया है, इससे Gulab jamun कैसे बनेंगे, लेकिन आप निश्चिंत रहें, गिट्स है तो पॉसिबल है। अब इसे ढक करके हम 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि ये डो अच्छे से सेट हो जाएगा। और तब तक हम इसके लिए शुगर सिरप की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर कढ़ाई में 3 कप चीनी ले ली है, वेट में नापेंगे तो 600 ग्राम चीनी है। और इसके साथ ही इसमें 4 कप पानी डाल देंगे और इसे गैस पर रख देंगे उबलने के लिए। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे। और ये देखिए, जैसे ही चीनी इसमें पूरी तरह से मेल्ट हो गई है, हम इसमें थोड़े से केसर के धागे डाल देंगे। साथ ही आधी छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डाल देंगे। केसर डालना बिल्कुल optional है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। और देखिए अब इसमें एक उबाल आ चुका है। उबाल आने के बाद हम इसे टाइम देख करके सिर्फ 6 से 7 मिनट के लिए उबालेंगे और आपकी चाशनी बन करके तैयार हो जाएगी। और 7 मिनट बाद मैंने यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और इसमें आधी छोटी चम्मच गुलाब जल डाला है। गुलाब जल से इसमें बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अगर मैं इसे चेक करती हूँ तो ये इस तरीके से हल्का सा स्टिकी सा फील हो रहा है, जैसे कि ऑयल जैसा। लेकिन इसमें हमें कोई तार नहीं बनानी है, यानी कि जो शुगर सिरप है वो आपको थोड़ा पतला ही रखना है। शुगर सिरप तैयार हो गया है। अब हम इसे ढक करके एक साइड में रख देंगे। और Gulab jamun को फ्राई करने के लिए आज मैं यूज़ कर रही हूँ गिट्स का काऊ घी। ये बहुत ही शुद्ध और दानेदार है, इसकी हर बूंद में खुशबू है। तो इसे मैं कढ़ाई में डाल दूंगी इस तरीके से और इसे गैस पर रख देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और जब तक हमारा घी हल्का गर्म होगा तब तक हम यहाँ पर डो चेक कर लेते हैं। हाथ पर मैंने थोड़ा सा देसी घी लगा लिया है और आटे को इस तरीके से बस इकट्ठा कर लेंगे। हमें आटे को मलना नहीं है, बस इकट्ठा कर लेना है। ये देखिए यहाँ पर डो अच्छे से सेट हो गया है। अब ये बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है। अब आप इसमें से आसानी से Gulab jamun बना सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर एक छोटा सा चम्मच ले लिया है, इसके ऊपर भी हम थोड़ा सा देसी घी लगा लेंगे और इसमें से इस तरीके से थोड़ा सा डो लेंगे और इसे हाथ पर लेकर के एकदम रोल कर देंगे। यहाँ पर जो आप Gulab jamun के लिए बॉल बनाएंगे वो बिल्कुल स्मूथ होनी चाहिए, उसमें कोई भी क्रैक ना हो। बस आप इस बात का बहुत अच्छे से ध्यान रखें। तो बस यहाँ पर देखिए घी भी हल्का सा गर्म हो गया है, तो मैं इसमें यहाँ पर छोटी सी बॉल डालकर चेक करूँगी।
इसमें हल्के से बबल्स उठ रहे हैं, तो यानी जो घी है वो बिल्कुल परफेक्ट गर्म है। अब हम इसमें एक एक करके Gulab jamun की बॉल डाल देंगे और घी को इस तरीके से पहले थोड़ा सा रोटेट कर लेंगे ताकि बॉल्स इसमें जाकर के नीचे चिपकेंगी नहीं। और अगर फिर भी आपके Gulab jamun नीचे कढ़ाई में जाकर चिपक रहे हैं तो आप इसमें दो से तीन पिंच यानी सिर्फ दो से तीन चुटकी मैदा डाल दीजिए। मैदा नीचे बेस में जाकर बैठ जाता है, जिसकी वजह से Gulab jamun जो है नीचे बेस में जाकर नहीं चिपकते हैं। और जैसे मैंने इन्हें घी में फ्राई किया है, आप चाहें तो ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया Gulab jamun पर कलर आ गया है। अगर ये एक साइड से थोड़े से वाइट रह जाते हैं और दूसरी साइड ब्राउन हो जाते हैं तो आप उन्हें इस तरीके से छन्नी पर कर लें और जो वाइट वाला साइड है इनका वो नीचे की तरफ रखेंगे तो ये इवनली और अच्छे से इनके ऊपर कलर आ जाता है। तो ये था आज का टिप। और ये देखिए Gulab jamun कितने बढ़िया अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो बस अब हम इन्हें चाशनी में डाल देंगे। और जो पहले हमने Gulab jamun डाले थे वो देखिए थोड़े से साइज़ में बड़े हो चुके हैं, यानी Gulab jamun अपने ओरिजिनल साइज़ से डबल और ट्रिपल हो जाते हैं। तो आप बॉल्स बनाते समय ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा बड़ी बॉल ना बनाएं। और ये देखिए इसी तरीके से हमने यहाँ पर सारे Gulab jamun बना करके तैयार कर लिए हैं। और अब इन्हें ढक करके तीन से चार घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए या फिर आप इसे ओवरनाइट छोड़ दीजिए, ये बहुत अच्छे से फूल जाते हैं। और लीजिए हमारे Gulab jamun बनकर के तैयार हो गए हैं। ये मैं आपको दिखाती हूँ काट करके। ये देखिए कितने परफेक्ट और कितने ज़्यादा टेस्टी बने हैं। एकदम शानदार Gulab jamun बने हैं, एकदम स्मूथ, अंदर से एकदम सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाले हैं। और जो Gulab jamun हैं वो आप छोटे या बड़े अपनी मनपसंद बना सकते हैं। मैंने थोड़े से बड़े Gulab jamun बनाए हैं तो मेरे जो Gulab jamun हैं वो तीस Gulab jamun बनकर तैयार हुए थे। अगर आप इसे थोड़े से छोटे Gulab jamun बनाएंगे तो आपके चालीस बन सकते हैं। मैंने इन्हें गार्निश किया है थोड़े से कटे हुए पिस्ता और साथ ही वर्क के साथ। इसे गार्निश करना बिल्कुल optional है। तो फ्रेंड्स मैं तो इंजॉय कर रही हूँ इन Gulab jamun को इस वर्ल्ड Gulab jamun डे पर। अगर आप भी सेलिब्रेट करना चाहते हैं तो आप भी ये गिट्स के पैकेट को ऑर्डर कर सकते हैं। ये अमेज़ॉन, स्विगी, ब्लिंकिट और फ्लिपकार्ट सभी जगह मौजूद हैं। तो फ्रेंड्स आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बेहद पसंद आएंगे। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो आपके अपने चैनल Rita Arora recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.